सोलन विधान सवास सीट पर लगातार ससूर दामाद आपसी लड़ाई करके जोनता के मुद्दों से भड़क रहे हैं। सोलन में आयोजित प्रैसवारता के दुरान आम आदमी पार्टी के प्रदेश उपयध्यक्ष विनोध ने कहा कि पिछले कई वर्षों से सोलन में फैमिली ड्रामा चलाकर सोलन की जनता को विकास के नाम पर जुन जुना दिखाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि एक तरफ कॉंग्रेस के विधाय धनिराम शांडिल समर हिल से ही सोलन विधान सबा सीट चला रहे हैं। तो वहीं दूसरी तरफ सीएम जराम के करीबी माने जाने वाले भाजपा नेता राजीश कर्षब सिर्फ लोगों के ट्रांसफर करने में व्यस्त है। विकास की गती रूकी है या किसी प्रकार का भी यहां पर सरकारी विकास है उसमें अगर आगे गती नहीं ले पाया तो दोनों जिम्मेवारे इसके लिए एक सत्ता पक्ष में हैं वो पूर्ण रूप से सत्ता के बहुत करीब हैं मुख्य मंतिर जी के चहते होने के ही है कि आपके साथ अगर जनता है आप लोगों के बीच में जा रहे तो आपने सोलन की जो समस्य हैं अपने जो की अपके ले नहीं कि Buenos हैं और भाते हैं क्वारे और का स्थानी घर यहां inbox है नहीं इसलिए आप व्लोगों की समस्यान की कोई फिकर नहीं है दर्द नहीं है और आप दोनों जो है ये फैमिली ड्रामा बंद करें आप सोलन की जनता आप दोनों को घर में आराम से बिढ़ा है। उन्होंने कहा कि एक तरफ कॉंग्रेस के विधाय धनिराम शांडिल समर हिल से ही सोलन विधान सबाज सीट चला रहे हैं। तो वहीं दूसरी तरफ सीएम जैराम के करीबी माने जाने वाले भाजपा नेता राजीश कर्ष्य सिर्फ लोगों के ट्रांसफर करने में व्यस्त सोलन में जो कॉंग्रेस और भाजपा के जो अरत्याशी अपने आपको समझ के चल रहे हैं यह दोनों ही आपस में रिष्टेदार हैं और जनता का ध्यान अपने और आकरशित करने के लिए एक दूसरे के उपर आर्यों प्रतिरप लगा रहे हैं और इसके अलावा यह कुछ नहीं ले पाया तो दोनों ही जिम्मेवारे इसके लिए एक सप्ता पक्ष में हैं पूर्ण रूप से सप्ता के बहुत करीब हैं मुख्यमंतिर जी के चहते होने के बावजूद भी सोलन में किसी प्रकार का बड़ा प्रजपा यहां पर नहीं ला पाई ना सोलन के लोगों क आपके दोरा किये कारें रुके पड़ें आपने कितनी पार एजिटिशन किया कितने अंदोलों ने अपने इसके लिए कि लोगों के बीच में आप अपने लोगों को छोड़ देतें कि आप मेरी बात को रखिए और खुद जो है आप सिर्फ बुबलाने पर यहां पे लोग को खुदिए